सर्दार निरंदर सिंकपूर्थी पुस्तक अंतर्चात दा लेख है बहस जारी है रुज्जे हुए ते स्यानी लोग बहस नहीं कर दे क्योंकि उनाने अपना कम मुकौना हुंदे कम ते बहस दोमे नाल नाल नहीं चल सकते कस्बियां जन छोटे शेरां दे लोग कट बहस कर द नौकर ना होन कारन उनाकुल बैस दा समान नहीं हुंदा गरीप ते कट वसीलियां वाले लोग कोई बैस नहीं कर दे क्योंकि उनानू सब कुछ खरीदनली नकद पुगतान करना पेंदे उनानू पैसे वाले लोकावां उदार्दियां सुहूलता नहीं मिल दियां इस्तरि इस्तरियां दी बैस विच दिल्चस्पी नहीं हुंदे क्योंकि उनाने कारसांबना हुंदे पुर्षा दी मुकाबले इस्तरियां नाके वुल अपनी जिम्मे बारी नू बदेरे गंबी तानल निबाउन यहां सुगो उनानू कामुवी बदेरे करना पेंदे जिस दिन निबना दौता कदे मुक्डे नहीं उसन्म कमा पिछे इना दोडना पेंदाया कि उन्म पतायी ने कि बैस की हुंदे आ जित्थे टे शर्दा पर उसा सने टे विश्वास होवे उथे बैसलय कोई था नहीं हुँदी। प्यार वीच बैस दी कोई संभावना नहीं हुँदी। तरम देखे तर विच्वास दा बोल बाला होन कारण किन्तु ज प्रंतु करंदी अग्या नहीं हुँदी। जदों कोई व्यक्ति प्यार करदा है, तो उना कडियां विचो पूरन पांथ तार्मिक हुन्दा है. सच्चे तार्मिक व्यक्ति वाले सारे गुण प्रेमी विच सेज्जे आजन्दे हैं. प्रेमी ते प्रेम का एक दूजे नल गल्लां करदे करदे अपने आप नल गल्लां करन लग पेंदे हैं जिमें नानक वाईगरू वाईगरू करदे करदे आप वाईगरू हो गई सन ओमी रंजा रंजा करदे हैं ही राप रंजा हो गी सी इस करके संभव होंदे हैं क्योंकि दूजी तेर सड़ी अंदर वसन लग पेंदी है जदों प्यार विच बैस रंभ हो जाए ता मिलाप वी सूली चड़नवाडा कारज हो निबड़दा है प्यार मनुक कोल केवल परिवारदारत्स मस्यमासन जदों के अजोका मनुक सारे संसार नल बज्जा होया है संसार छोटा ते वदेरे सबंद थूंदा जारे है जिन्दगी दियां सु हूलतावां खत्रे ते समस्यमाँ विवद गईया है साधियां लोडां विवद गईया है हुन सानु वदेरे व्यक्तियां दे संपर्क चौना पेंदा है, सानु वदेरे सुचेत रहना पेंदा है, साड़े हित्व देरे वार वदेरे थामां ते वदेरे व्यक्तियां नाल टकरों दे हैं सो बैस अपने हितां दी रख्या करंदा एक पैंतड़ा है पहला मनुख अपना विरोध हत्यारानाल प्रक्टोंदा सी, फिर उसने गाणा ते गुसेनु वर्त्या ते आजकलू बैस दे पड़ाती है विज्ञानने मनुख नूने खेडन ते विशलेशन दिविदी दित्ती है जिस कारण मनुख हर वर्तारे नू प्रशंदी द्रिष्टी नलवेक दै विज्ञानने ही सानू कदे वाद, विचार, परनालियां ते सिदान्त दित्ती है समेदे बीतर नल वाद ते सिदान्त पुदेरी शक्ती शाली हो गई है जदो के मनुख दिनों दिन निताना हुंदा जारे है सिदान्त जंगां ते विरुदानू जनम देन्देहन जदो के हितान्त अटकराओ मुकदमियादा रूप तार्दा जारे है बहस, दलील, गालबात, मुलाकात, वार्तालाप, विचार वतांदरियाद सब्दा उदेश समझोता सर्वसम्तिती सैम्ति उसारना हुंदे प्रन्तु इन सारियाँ विदियाने मनुख दियाँ समस्यमां सुल्जान दी था उसले परेशानिया पुझाया हन सुर्थ अते लालच चंगे वरतारया नुवी तसीयाँ विच बदल दन्दे हन उदारन वजू अजदक सी विद्यादी गुण ही गउंदे रहियां पर सुर्थ अते लालच वस मनुखने विद्याननु बिलकुल उल्टेव देशानली वरत्या है विद्यादी वर्तों न जायस नू जायस ते गल्त नू सही सिद करन ली किती जा रही है बैस वेच विद्यादी वर्तों गुरुदिया नू गल्त साबत करन वजों ही किती जान दिया इस्ति वर्तों चूट नूँ साच साबत करन लई, ते सचे व्यक्ति नूँ मूरक सिद करन लई, ते नफ्रद नमे टांग सिर्जन लई कीती जा रही है विद्या ने मनुख नूँ शक्ति ते सोच दिती है, पर मनुख ने कुद्रत दा जो हाल कीता है, उसाड़ी सब दे सामने है विद्या नल चगडे वदी हन के कटे हन, पड़िया लिखिया व्यक्ति जदों कोई पैडा कम कर दा है, तो अपने पक विच अपनी ही परकारती सोच दा एक तर्क संगत सिलसला उसार लन्द है अजोके युग विच इमानदारी ते बहिमानी दी हर बैस विच इमानदारी हारेगी अजोके युग विच बैस दी केवल दुरवर्तों ही हो रही है, ते बैस दी आदत एक रोग बन गई है मनुखी रिष्टियां में चिस्ता जैर कुल अनलाग पे है बहस जिंदगी दे परवा विच, रिष्टियां दी बनतर विच, साचलब बन दी जदो जैद विच, एक रुकावट बन दी जा रही है बहस नू फल्सफेदा नां दित्ता जा रही है बंद बंदे ही बैस कर दे हैं, ते बैस नल संसार बंद हुन्दा जान्दा है हंकार ते होमेतो बिना, अग्यानता ते अविश्वास्तो बिना, बैस संभव नहीं हुन्दे बहस करन वालियां तेरा वास्तव इच अपनियां, दुचितियां, संसियां ते पुले क्यां अद्दी ही, नुमेश लौन्दिया हन इर्खा साड़ा नफरताद बैस दियां अधार पावना माहन हुन मनुख विच छुपे रेन दे इच्छा नहीं, सोग वत तो वत थामां ते परगट होन दे इच्छा है ते बैस अपनी हाजर होन दा सुबूत देन दा एक टंग है अजोके योग विच बैस दी प्रविर्ति ये नी व्यापक होगी है के जो विशा बैस दे योग नहीं रहन दा, वो मनुखी दिल्चस्पी दे योग भी नहीं रहन दा साड़ियां कई सब्बामां अधारियां ते कमेटियां दा कम ही बैस करना है हरे कजोके मनुख दी सोच विच स्वय विरोधी विचारां संसियां ते तौकलेयां दा एक पारी जलूस चल रहा है बैस नल दुजी तिर दी कही गल्ड दे गल्थ अर्थ कड़न दी परविर्तित अंबलवान हुई रही है इस नल वक्रे में वद रही हैं वित्थाओं फैल रही हैं विरोध पक्के ते पीड़े हु रही हैं ते हत्यारां प्रती मूँ वद रहा है हुण अपने विरोधी नू मार मुकाण बारे सोचना विश्व व्यापक वर्तारा हो गया है किसे पीड जां हत्यार बंद व्यक्ती जां पुलिस नाल बैस संबब नहीं होंदी क्योंकि ए सारे तरक ही दुरवर्तों कर दे हैं यह जानना बड़ा जरूरी है के शांती खुशाली ते सैमती आद बंदूक जोर जां शक्ती नाल नहीं असूल समझते स्यान पनाल ही होंदी है आते इसे नाल ही आएगी अंजान अंटुरे रहां दी अक्खा बन के लाई दौड किसे मंजिल ते नहीं पॉंच दी बिना उदेश दे बैस कोई निर्ना नहीं सिर्च दी केवल बैस ले किती बैस जां पहले ही निर्ना लेके किती बैस जां पक पाती होके किती बैस जां वरोदी नुहराउन जां न महान प्राप्ति है जिस्विच तर्क वितर्क उपरंत सर्व सम्ती नल निर्ना की ताजन्द है परजया हो नी रहा इसे करके बहस बदनाम है जिव ऐसी किर्थनिये पुजारी अर्जीन वी साथ सिर्ज लेहन उवें बैसी विए जोके युगदा एक वर्ता रहां अदाल्ता म सिसे वकीलान उनिसे उदेशली वर्ता यां इकवरीट बैस विच पाघ लें ली इकत्टीर ने इक व्यसे युन्यु इतला रोये ते क्या करके र onu क्या मैं हूब मैं की त्यारि कर निया爸 विरोद करनी त्यारी तो करनान गे मैंनु किसे त्यार इदी होड़नी जी में आलास जिऊंदे बंदे नू दफना देंदे इमें बैस सब परकार देस बंदा ते रिष्टियां विच विगाड़ पूंदी है इस दाई अर्थ बिल्कुल नहीं कि बैस ना कीती जावे सगो यह है कि बैस सेमती दी पावना ती मिलवर्तन देउदेश नल कीती जावे सगो यह है पर वास्त विच हुनदा यह है कि अपना तर्क पेश करन दी काल वे चसी दूजी ते पनू सुन देई नहीं कनून, थाने, अदाल्ता, जिलाद, मनुखदी, जहालत ते मूरकता विच जूप जियां संस्था वाहन सही अर्थां विच सुमाजो दो उन्ती करेगा जदो साडियां, अदाल्ता, थानियां ते जिला नलो, साडियां लाइब्रेरियां, वडियां ते वदेरी हुन गियां जिते ही मालादियां सिखरां जई, मत्थी, हवावां जई, सूखम विचार, लम्मी बौदिक उडान, सुमुंदरां जई, विशाल हिरदे, ती सूरज जई, उदार, तकणी वळे, मनुख खुस रणगे तरम विच बैस दा कोई स्थान नहीं, इसे करके तरमा नुँ उसारन दा काम पैगंबरां दे जिम्में लगाए बाजशाहां जा जर्नेलां दे नहीं, तरम नुँ फैलाउन दा काम इस्तरियां ने कीता है, जदोके पुर्शाने तार्मेक नफरता ही फैलाईया हान पुर्श कामतन दे सर्ज दे हान, इस्तरी सब्याचार नुँ उसार दी है, पैगंबर मानुब जाती दा सांजा सरमाया हुन दे हान पैगंबरां नल बैस या नहीं जा सकदा, उना दी शरन वी चाजान नल सब प्रशन पिछेरे जान दे हान स्यान पनाल ना कोई प्रशन पुछे जा सकदा ना इस नाल कोई बैस सम्भप हुन दी है अ जो जानदा है, वो कोई प्रशन नहीं पुछेगा हर संत द्वाले पापियां दी पीड जरूरी है जियों जियों शर्दा लुआंदी गिनती फैल दी जान दी है त्यों त्यों संत सुंगड़ दा जान दै इक वारी एक संत दे द्वाले जदो पीड जुड़ गई ता उसने किहा हून तक मैं परमात्मा नाल सां तुसी आके मैंनों इकल्यां कर देता है बैस मनुखनों इकल्यां करके उसनों निताना कर देंदी है अजोके युग विच मनुख ओदों साव परतीत हुन दै जदों अपनियां सारियां चालां चल चुक्या हुन दै ते अपने सारे तर्क वितर्क वर्त चुक्या हुन दै नुक्स कड़न दी आदत अभिमान विचो उपजदी है नुक्स सविकार करना निमरतादा प्रक्टावा है अपने गवंडी नल चंगे विहारते सुखावे सबंदा तो बेना असी सुखी नहीं हो सकते जेडे द्रक्त हनेरी नल सैमत होके चुल दे हन वो बचे रन दे हन उखड़ दे उई हन जडे हनेरी नल बैस दे हन हर किसे को बोलन बैसन लेई वक्त है पर चुप रेन लेई ही समा नहीं है असीस करके बुली जान दे हैं ता जो सोचन तो बचे रहे है अपने विरोधी नल बैसन वाले मूरक ते ड्रपोग तान तो अनु कई मिल जानगे, पर उस नल सैमत होन वाले स्याने ते बहादर विरले ही मिलनगे बैस अक्सर किरना दी पावना तो प्रेरत होन दी है, किरना ओ जंग है जिस विच मौत दे शैतानी तमा के गूँज दे हन, जे किरना जा विरोधता ही नहीं ता बैस के में संबब होईगी बैस बननी हुई बेड़ी दी ते सैमती चल्दी बेड़ी दी परतीक है वेख्या गया के सचनिय जे तसमेवी नी बनने हुंदे के बैस दा चूट सारे संसार दा चक्कर लाके मुडवी होंदे दलेरी सैमत होन लेई चाहिदी है, बैस करन लेई नहीं जांग ता कोई भी अरंब कर सकता है, ओखा काम ता बैस जांग विच्चों कोई उसारू नतीजा उपजोना है किसे मुलवान लापता एक जा महत्तपूरन वस्त जांवरतारे संबंदी बैस संबब नहीं हुंदी बैस सदा निगूनियां वस्तांते निरर्थक वरतारेंस बंदी ही हुंदी है कैया दी योगता विरोता विच ही चमक दी है मेरे एक मित्तर हन वो जिस दे पक विच बैस दी हनो ठक जांदा पर वो अड़े रहन दी है इक वरी उनाने मैनू दसिया अगले हफ्ते कोई चगडा नहीं हो सकदा क्योंकि मैं बार जा रहा हूं असी प्यार नालोनानू चगडा सिंग सिदांती केंदे है सारे संसार दी एक समस्या है उस्ता ना मनुख है जदो मनुख दा इख дальше पक कमजोर हो जानदा है ता उसती पाशा कोड़ी ती सक्त हो जानदी है कोई भी व्यक्ती अपनियां काटांदा जिकर नहीं सुन सकदा जदो बैस हुन दी है ता हर तिर अपने पक वीच दलील उसार लेंदी है दलील दलील हुंदी है जरूरी नहीं के सच भी हुए इक वरी दो व्यक्तिक बैस कर रहे सन के कराट नल दरिया चल दा है जा दरिया नल कराट चल दा है इकाम व्यक्ति कहेगा मैं समुंदर नुवेख्या पर दलील बाज सिद्ध करेगा कि समुंदर ने मैं नुवेख्या बैस करन वाले पठाना वांग हर वेले खेब बड़दी रंदेहन मेरी तारना के पंजाबी बूली कोल बैस वाले शब्दावली नहीं है साड़े कोल शर्दात्मक शब्दावली है लड़न पिड़न वाले शब्दावली है पर बैस वाले तर्क वितर्क वाले शब्दावली नहीं है साड़े यां सारियां पार्ति पाशावांदी अजय ही स्थिति है सदे युग विच किसे भी खेतर विच दो व्यक्तियां दा रल के रहना जा सैमत होना संभव नहीं रहा उन्ता ये भी क्या जान्दा कि जे किसे थां दो व्यक्ति इको तरा नल सोच दे हन तेदा अर्थ है कि इक फालत हुए जेडियां इस्तरियां पुर्ष खेतरां विच परवेश कर गईया हन उना विच भी बैसन दी आदत बलवान हो रही है जे बैस ता अधार तरक हुए ता गल निबढ़ जान दी है पर बैस दी आदा अरक सर पक पात हुन दी है जेड़े किसे तरक नू नहीं मन दे ते बैस निरंतर जारी रहन दी है फाज जदों कोई फैसला कर लें दी है तो बैस जाँ प्रश्णान जाँ संसियान जाँ तो मुक्त हो जान दी है उदा सारा बल उस फैसले नू अमल वेच लेवनों ते लगदा है फैसले उपरंत पौज पूरन प्रस्पर सैमती नल जुड़ दी है सैमती स्वैवेश्वास शक्ती ते सैंशीलता रलके सुन्दर ता ते सोज सिर्ज दे हन सुन्दर चेरे दी रोशन दिमाग दी बैस लाजवाग हुन दी है किसे नू उपदेश देन तो पहला जिन्दगी विच वड़े काटे बरदाश्ट किते हुने चाही दे हन शान्ती ते तसलीज जोर नल नहीं तीरज नल मिल दी है जदों तुसी सैमत हुन देओ तथ अनू अपने हलके फुलके हुन दा एसास होईगा जदों के बैस कर दियां दोश थप दियां तों तालोनियां सब कुछ पाराती बोजल लगेगा वेख्या गया है कि जनात उसी डर दियां उना नल असी बैस काट कर दियां क्योंकि जनात उसी डर दियां वो अपने असली आकारतों बड़े परतीत हुन दे हैं पिंजरे दे शेर नालों जंगल विच को मदा शेर वड़ा प्रतीत हुन्दा है। मुझ दर्द शेर हो जावे है। ता मनुख बिहोश हो जान्दा है। इवें जदो बैस असे हो जावे है। पुझारत है, अते बैस उसनों समझन दाई को प्राला है, पर विचारां दी पंड चुक करना लसी चलाकता हो जान देया, स्याने नहीं हुंदे, केंदे हन जे तुसी बैस होगे नहीं, ता लोग तो अनुपोल जानगी, मीटिंगां, सैमिनार आद विच, कई केवल इसली बै इवी कबजेदी एक पाव नहीं है, जड़ी सुवार्थ ते लाल चतों प्रेरित हुंदी है, जित्थे किदरे वी कबजेदी पावना होएगी, उत्थे बैस, हिंसा, मारतार, लडाई ते मुकदमे वी होंगे, कबजेदी पावना जीवन प्रती साधे समुच्चे द्रिष इवी कबजेदी है, इक वरी रस्ता पुल गईक कारवाले ने रस्ते ते एक आजडी तो पुच्चे आ, इस रस्ते ते दिल्ली आएगी, उत्तर मिले पता ने, कारवाले ने क्या, तूता मूरक है, तैनू कुछ भी नहीं पता, आजडी ने क्या, पर मैं रस्ता ने बुले जेडे सई रस्ते ते हुंदे हन, उनानू किसानना, आजडियां जा कारी गरावांग बहुत कुछ जानन जा बैसन दी, लोड नहीं हुंदे, बैसन दा बौता काम अक्सर तन खादे शर्दालू जा वेले राजसिया गुही कर दे हन, संसार विच कोई वी व्यक्तिय जया न जिसने अपने जीवन विच प्रापत किते सारे ग्यान नू वर्त्या हुए, बैस करन वाले लोग अक्सर गंबीर होके, अपने स्याने ते विशेश उन दा परम सिर्ज दे हन, गंबीर ता जोके युगदा एक रोग है, साडे तरम वीस रोग तो पीड़ थन, कोई तरम सान हसन दी आग्या नहीं देंदा, बैस करन वाले गंबीर ता उत्ते जोर देंदे हन, जदों के गल्लां उस सारियां हासो हीनियां कर दे हन, जे गंबीर व्यक्ती हसन लग पवे, ता ओदे विशेश उन दा परम तुट जान दे, तियो एक सदार्न व्यक्ती परती थोन लग प बना के इसनों शक्ती ते सैम्ती दा सुमा बना सक दे हन, रिष्टियां दे पुल तो फान दे ओन नल नहीं तूट दे, पर बैसन नल इसे जी तूट जन दे हन, तुटे होई पुलां तों कोई आवाजाई नहीं लंग दे, तान वाद